आज हम बात कर रहे हैं देसे शिक्षा समस्कार अजमेट से से कीडियर व्यस्टिसी पेपर थावड आज हम लेकिने मज़्धू बच्चों की शिक्षा सारवचली इसकुल का उधर तानि मज़्धू बच्चों की अंदर शिक्षा कैसे आए हम अठारवी सदी से शुरू करें अठारवी सदी के अंदर देखें तो अठारवी सदी के अंदर ऐधो की परण आया था और ऐधों की पार्ण की कारण श्याहरो के aixòव जो करन तक रहने लगे और शहर कारण मजदूर वर्टों के अंदर कि जो मजदूर दें उनमें क्या आया विद्रो पन्पा और प्रांटिकारी विचारों उसे प्रभावित हुआ बोघ्र प्रांद कई developer देखा गया और वध्य परण जो तहा वह स्वेद्रों से क्या हुआ चिंती दोने लग गया क्योंकि मजबूरों किया और क क्रांगतिकारी प्रफाति को दिले में तो इसके अंतर के वहार देखें एक व्यक्ति था और अट इस द्राइटस इसने वहां कि मजबूर बच्चों को देखा जो पहां रहता जिसने एक सकूल खोला और वह फीक्षा लो सैस्टर और शहर के अंडर अधर इसने मज्दूर बच्चों के लिए एक स्कूल खोला मजदूर बच्चों के लिए क्योंकि इसमें देखा जा कि जो मजदूर बच्चे थे वह बहुत अधी आज सब्सक्राइब और इस कारण से स्कूल और जहां पर यह जो स्कूल था यह इसकूल इसाइद धर्म से जड़ा था और इसाइद वह बोला जाता है कि रविवार को काम और लिए यह तो इसी वजद यह जो स्कूल थे वह रविवार को कुलते थे याहिए रविवार को जठना को सुभूर है कुलते तो बच्चे का पड़ते थे सिर्फ रभीबाह और फडियों आप्ड हाफ में बच्चे घ्रभ अध holiday k ça कि उसन समय लगता था कि इनको व्याकरह ज्यान को तो मजदूर स्कूल को एधान के अंदर और एंधर को चुपते होती सिसले से बैघ्रा उरुभिभार बुलते हैं और वाकी पच्ची क्या करते हैं काम पांवे देए को बाइबल की शिक्षा दी चाथी और वाइबल के अंतर प्रभाब पढ़ा जो नंवे जाहिल थे यानि उनमें किसी भी तरह के संस्कार नहीं को मिलते थे हम संस्कार की द्वारा ही क्या बनते हैं पशू और मानव के अंदर अगए एक चेंज ही तो वह कौन सा चेंज है और यह संस्क्रति इन बच्चों में देखने को नए मिलते थी और इनोंने business नहीं जाहिल थे वह स्कूल जाने लगे अंदर उसके द्वार अव्यवार में बदलाव देखा गया वहार में बदलाव देखा गया यानि बच्चों के वहार भी क्या परिवर्टन आ गया वह सुशी लोगा है कि यानि सब भी वहार बिढ़ने लगे वह आध्याकारी हो गया यानि वह इनको कोई बात बोलता था तो पहले क्या था वह चाहता काम करते थे या या परातिप्रवती ऑने क्या होगा है बहुत अधिक देखा लेगी शेऔर। गए अप्रअधि-प्रवति अधिक्ति मिलागे प्रभाव गया और इसका जो संदेश गया इन ब्रभीवारी स्कूल को खोला था इसका गया यहां वह कह सकते कि प्रभाव गया वह प्रभाव क्या था कि बच्चों के प्रभार के अंदर विध्याले क्या हो गए और अधिक संख्या में खुलने लगए और इनकी जो संख्या थी वह क्या हो गई बढ़तर पांच अचार हो गया था तो यह पर दिरे दिरे इनकी संख्या हो गए पांच अजार इसकूल खुल गए और इन फांच अजार स्कूलों के अंतरगत जो बच्चे पढ़ते थे दो लाग पचास अजार बच्चे वहांपर क्या करने लगए पढ़ाई करने लगए यानि शिक्षा करते थे किसके लेटे थे और जो शालाय थी जो रविवार शालाय थी यह क्या था नीजी प्रयास था किसका एक भ्यक्ति का और नीजी प्रयासों तो त्वारा यह क्या थी कोली गई थी कि कि लोगों का था गीजी प्रयास था और स्वतंत्र प्रयास था इसमें सर्कार का कुछ भी लेन देने था तो स्वतंत्र रूप से नीजी व्यक्तियों के द्वारा खोली गई थी और धीरे धीरे यही आगे चादकर आज जो हम सारचनी दिश्कूल देखकर विक्सित हुए लेकिन इसका कुछ नकारात्मा प्रभाव भी पढ़ा वो नकारात्मा प्रभाव क्या था कि यहां पे सिर्धार्विक शिक्षा दी जाती थी अग्रविक वोगई और नियुक्त आगे अधीकार नहीं है और धर्म के आधार पर उने क्या रहता हुआ था पैदा हो गया कि वो आगे नहीं पढ़ सकते ही पावना और अप्राथ से यानि नमारत को प्रभान के देखने को मिला ही पावना और अप्राथ हो चिस्चुन में क्या और धार्विक बन पैदा हुआ धन्यवाद